Welcome, Let us see Practice Set 52. Practice Set 52 में हमें factorize the expression and write them in a product form. हमें इसको factorize करना है और product form में लिखना है. हमारा first question है 201A square B square. इसको हमें factorize करना है और product form में लिखना है. To कैसे factorize करते हैं? सभब से पहले हमें यह knowledge होना चाहिए कि 201 को क्या बोलते हैं? a cube b square को क्या बोलते हैं जैसे ये 201 है वो coefficient है और इस a cube b cube ये variable है तो हमें यहाँ पे textbook में information दिया है the monomial को first factorize करो और उसका coefficient को factorize करो मतलब ये जो coefficient है 201 इसको पहले हमें factorize करना होगा मतलब इसको इसका prime factors निकालने होगे फिर उसके variables जैसे ये variable है तो ये part of variable है फिर इसको factorize करना है तो कैसे करते हैं let us begin let us see the first question 201 को कैसे solve करते हैं तो 201 a cube b square first question practice set 50 का first question 201 a cube b square अब यहाँ पे ये जो coefficient है 201 इसको पहले factorize करना है फिर a cube b square को factorize करना है तो पहले हम 201 के factors निकाल लेते हैं working note में 201 के factors निकालना है factors निकालने आने चाहिए अगर हमे factors निकालने नहीं आते हैं तो easy number का तो हम कर लेंगे बट जो typical number होते हैं उसको factorize नहीं कर पाएगे तो यह हमें आना चाहिए कैसे करते हैं factorize 201 जैसे यहां पे factors लेने हैं तो prime factors हमें मालू होगे जैसे 2, 3, 5, 7, 11 यह सारे prime factors हैं तो इनके tables यहां पे apply करना है यह tables यहां use करना है तो पहले वाला जो table है 2 वो यहां पर apply नहीं हो पाएगा क्योंकि 2 कब apply होता है जब unit place पे 0, 2, 4, 6, 8 हो तब यहां पे 2 हम ले सकते हैं इसका मतलब 2 का table हम यहां नहीं apply कर सकते हैं 3 के लिए 2 के बाद जो prime number है वो 3 अब 3 का table हमें apply करना है 3 के लिए जो divisibility है वो है यह तीनों को add करना होगा 2 plus 0 plus 1 2 plus 0 plus 1 2 plus 0, 2 plus 1 3 तो answer आ रहा है 3 तो 3 को जो भी answer हमें आएगा उसको 3 के table में check करना है तो 3 के table में 3 जाता है तो इसका मतलब यह number भी 3 के table में जाएगा तो यहां पे 3 का table लेना है 3 लेना है 3 के table से होगा तो 3 के table में हमें 20 देखना है 3 के table में 20 है क्या नहीं अगर नहीं है तो छोटा लेना है तो 3 के table में 20 नहीं है 3 तो हमें छोटा लेना होगा 3 6 जा 18 19 20 दो इसमें extra है तो वो बाजू में carry हो जाएगा तो बाजू में 21 हो जाएगा, ऐसे, तो 3, 6, 18, दो जो 2 extra था, वो हमने बाजू में carry forward कर दिया, अब यह 21 हो गया, 3 के table में 21 देखना है, मतलब 3, 7s are 21, ऐसे, तो 3, 7s are 21, फिर उसके बाद में 67, फिर से हमें table यहां use करना है, तो जैसे हम देख सेकते है, 7, 11, 19, 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, यह सारे प्राइम नंबर है, ऐसे 67 भी एक प्राइम नंबर है, प्राइम नंबर उसको बोलते हैं, जो किसी और के table में नहीं जाता है, सिर्फ वो 1 के table में जाता है, और खुद उसी के table में जाता है, तो यह नंबर 67 प निकालने आने चाहिए तो हमने factors निकाल लिया है 3 और 67 अब यहां पर 201 को factorize करना है मतलब 3 multiply by 67 यह मने 201 को factorize करती है multiply by A into A into A तो A cube था तो 3 बार A लेना है multiply by B square B multiply by B ऐसे this will be our solution ऐसे हमें factorize करना है मतलब यह इसको हमें product form में लिखना है इसी को factorization बोलते है तो यह हो गया factorize तो ऐसे factorize करने हमें आना चाहिए I hope you got this के कैजमने इसे solve किया नहीं समझ में आ रहा है reverse जाओ video फिर से देखो you will get it के कैसे solve करना है तो यह first question solve किया है let us see the second question second question है 91 91 x y t square को factorize करना है तो पहले हम 91 के factors निकाल लेते हैं ऐसे 91 के factors तो देखना है कि 91 कौन से table में जाता है 2 का table यहां नहीं जाएगा 2 के बाद जो table आता है वो 3 3 के table के लिए मैंने पता है था कि add कर के देखना है तो 9 plus 1 9 plus 1 10 होता है तो 10 जाएगा 2 के table में 2 के table में 10 नहीं जाएगा तो sorry 3 के table में 10 नहीं जाएगा तो 3 का table यहाँ apply नहीं होगा 3 के बाद आता है 5 5 का table apply नहीं होगा क्योंकि unit place पे 0 और 5 चीए 5 का table यूज़ करने के लिए 5 का table भी use नहीं होगा 5 के बाद prime number आता है 7 तो यहाँ पे 7 का table जाएगा या नहीं यह हमें चेक करना है 7 का table जाता है तो 7 का table हमें use करना होगा 7 का table 7 का table के लिए हमें divide करके चेक करना होगा जाता है कि remainder 00 आएगा मतलब जा रहा है remainder 00 नहीं आएगा मतलब नहीं जा रहा है तो 7 का table हमें apply करना है 7 के table में 9 हमें देखना है 7 के डेबल में 9 नहीं है छोटा लो 7 1s are 7 8 9 2 बज गया 2 बाजू में carry forward होगा तो यह 21 हो गया 7 के डेबल में 21 देखना है मतलब 7 3s are 21 ऐसे 7 1s are 7 2 बज गया 2 बाजू में carry गया 21 हो गया 7 3s are 21 next उसके बाद अब 13 आ गया 13 खुद एक prime number है तो 13 1s are 13 ऐसे मुझे factorize करने आना चाहिए I hope you getting this कैसे किया अगर यह नहीं आ रहे तो you have to find the table के 91 कौन से table में जाता है तो इसके लिए 13 का table 7 का table आना चाहिए तो बहुत अच्छे से तो ही answer मिल पाएगा तो अब और answer is 7 multiply by 13 7 multiply by 13 multiply by x multiply by y multiply by t multiply by t ऐसे 1x था तो 1x 1y था तो 1y t square था तो 2t लेना है तो this is the solution यह इसका factorization है तो ऐसे हमें factorize करना है I hope you got this second question कैसे किया let us see the third question third question है 24 a square b square तो पहले हम 24 के factor निकाल लेते हैं तो 2 का table use करना है 1s are 2 to 2s are 4 फिर से 2 के table में जाएगा क्योंकि unit place पे अभी भी 2 आ रहा है फिर से 2, 2, 6 are 12 फिर से 2 के table में जाएगा फिर से 2 का table 2, 3s are 6 फिर 3 का table जाएगा 3, 1s are 3 तो हमने इसको form कर लिया है जैसे लास्ट में 1 आने पर रुख जाना है तो ऐसे हमें solve करना है अब यहां पे जो हमें factors आये 2 into 2 into 2 into 3 वो लिक लेना है और B square है तो दो बार भी लिखना है B into B तो this will be our solution ऐसे हमें solve करना है I hope you got this के कैसे solve किया factors निकालो factorize करो variables को factorize करो you will get the answer that this is our solution let us see the last question fourth question बहुत simple और easy है इसमें कोई भी coefficient नहीं है तो हमें ऐसे factors coefficient नहीं है coefficient नहीं है तो ऐसे factors निकालने का जरूरत नहीं है direct variables को factorize करना है तो directly T multiply by R multiply by R multiply by R multiply by S multiply by S multiply by S ऐसे तो T लिख लिया, R square था, तो R into R लिख लिया, S cube था, S into S into S, S cube हो गया, तो this is our solution, क्योंकि यहां पर coefficient नहीं था, तो ऐसे factors निकालना नहीं पड़ गया, डिरेक्ली हम लिख सकते हैं, तो this will be our answer, I hope you got this, कि fourth question मेंने कैसे solve किया, I have shown you all the questions of practice set 52, practice set 52 के सारे question हमने solve कर लिए, one, two, three and four, I hope you understood this, easy or simple practice set है, factors निकालने आने चाहिए, अगर factors निकालने नहीं आते हैं, तो six standard में, fifth standard में सिकाया गया था कि कैसे factors निकालते हैं, तो reverse जाकर सिकना होगा, कि हमने six standard में कैसे factors निकाले थे, but I'd explain you, मैंने try किया कि समझ में आ जाए कि कैसे factors निकालते हैं, so I hope you got this, तो thank you for watching, don't forget to subscribe, share with your friends, thank you all, take care.